नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एम एन Survase, माननीय श्री अन्ना साहेब डांगे कॉलेज हातकणंगले, और इस वीडियो में हम जलवायु परिवर्तन के पीछे के विज्ञान का पता लगाएँगे। क्या आपने कभी सोचा है कि वेदर और क्लाइमेट में क्या अंतर है? वेदर वो है जो हम रोज एक्सपीरियंस करते हैं, सनी, रेनी या विंडी, ये जल्दी बदलता है, लेकिन क्लाइमेट लंबे समय तक, जैसे डेकेड्स या सेंचुरीज तक, एवरेज वेदर पैटर्न होता है। ऐसे सोचो, वेदर आपके मूड जैसा है, क्लाइमेट आपकी पर्सनैलिटी जैसा। क्लाइमेट चेंज का मतलब है टेम्परेचर्स और वेदर पैटर्न्स में लॉन्ग टर्म शिफ्ट्स होना। ये शिफ्ट्स नेचुरली भी हो सकते हैं, लेकिन 1800 के बाद से ह्यूमन एक्टिविटीज क्लाइमेट चेंज का मेन रीजन रही है। ऐसा मेनली कोल, ऑयल और गैस जैसे फॉसिल फ्यूल्स के जलने के कारण है, जो एटमॉस्फेयर में हार्मफुल ग्रीनहाउस गैसेस रिलीज करते हैं। क्लाइमेट में यह बदलाव सिर्फ हॉटर समर्स के बारे में नहीं है, ये हमारे प्लैनेट के इकोसिस्टम्स के डेलिकेट बैलेंस को डिसरप्ट करते हैं और ह्यूमन लाइफ पर बहुत ज्यादा इंपैक्ट डालते हैं। इस ग्लोबल चैलेंज से निपटने के लिए क्लाइमेट चेंज के पीछे के साइंस को समझना बहुत जरूरी है। दोस्तों, कल्पना कीजिए कि पृथ्वी एक आरामदायक कंबल में लिपटी हुई है। यह कंबल नेचुरल ग्रीन हाउस इफेक्ट है और यह जीवन के लिए बहुत जरूरी है। सूर्य की एनर्जी पृथ्वी तक पहुँचती है, जिससे प्लैनेट गर्म होता है। इस हीट का कुछ हिस्सा स्पेस में वापस चला जाता है। एटमॉस्फेयर में मौजूद ग्रीन हाउस गैसेस इस आउटगोइंग हीट के कुछ हिस्से को ट्रैप कर लेते हैं, जिससे पृथ्वी जीवन के लिए पर्याप्त गर्म रहती है। Carbon dioxide, methane, nitrous oxide और फ्लोरिनेटेड गैसेस मुख्य ग्रीन हाउस गैसेस हैं। ये गैसेस एक ग्रीन हाउस में कांच की छत की तरह काम करते हैं, जो सनलाइट को अंदर तो आने देते हैं, लेकिन कुछ हीट को ट्रैप कर लेते हैं। हालाँकि यह नेचुरल प्रोसेस बहुत जरूरी है, लेकिन ह्यूमन एक्टिविटीज इन गैसेस की कंसंट्रेशन को बढ़ा रही है, जिससे इन्हांस्ड ग्रीन हाउस इफेक्ट हो रहा है और पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ रहा है। ह्यूमन एक्टिविटीज पृथ्वी के नेचुरल हीटिंग सिस्टम के थर्मोस्टेट को बढ़ाने जैसे हैं। हम एनर्जी के लिए फॉसिल फ्यूल्स जलाते हैं, जिससे भारी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरे ग्रीन हाउस गैसेस एटमॉस्फेयर में रिलीज होते हैं। डिफॉरेस्टेशन यानी एग्रीकल्चर, लॉगिंग और दूसरे कामों के लिए जंगलों को साफ करना इस प्रॉब्लम को और भी बढ़ा देता है। पेड़ कार्बन सिंक्स का काम करते हैं, जो एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड अब्जॉर्ब करते हैं। जब जंगलों को काट दिया जाता है या जला दिया जाता है, तो यह स्टोर्ड कार्बन वापस एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाता है, जिससे ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ता है। हम इन नेचुरल प्रोसेसेस को जितना डिसरप्ट करते हैं, उतना ही हम क्लाइमेट चेंज को बढ़ाते हैं। एक बदलती दुनिया, जलवायु परिवर्तन के प्रमाण। क्लाइमेट चेंज के प्रमाण हमारे चारों ओर हैं। 19वीं सदी के अंत से ग्लोबल टेम्परेचर्स में बहुत ज्यादा बढ़ोतरी हुई है और पिछला दशक रिकॉर्ड पर सबसे गर्म रहा है।
इस गर्मी के परिणाम श्रिंकिंग आइस कैप्स और ग्लेशियर्स, राइजिंग सी लेवल्स और ज्यादा बार आने वाले एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स के रूप में देखे जा सकते हैं। एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स जैसे हीट वेव्स, ड्राउट्स, फ्लड्स और इंटेंस स्टॉर्म्स ज्यादा बार और सीवियर होते जा रहे हैं। इन इवेंट्स का ह्यूमन लाइव्स, इंफ्रास्ट्रक्चर और इकोसिस्टम्स पर बहुत बुरा इंपैक्ट पड़ता है। साइंटिफिक कंसेंसस स्पष्ट है। बीसवीं सदी के मध्य से देखी जा रही गर्मी का मुख्य कारण ह्यूमन एक्टिविटीज हैं। परिणाम, जलवायु परिवर्तन हमें कैसे प्रभावित करता है? क्लाइमेट चेंज केवल एक एनवायरमेंटल इश्यू नहीं है, यह एक सोसाइटल इश्यू है। यह human health, food security, water resources और इकोनॉमीज को प्रभावित करता है। राइजिंग टेम्परेचर्स और एक्सट्रीम हीट से हीट स्ट्रोक, सांस की तकलीफ और इन्फेक्शियस डिजीजेस फैल सकती है। प्रेसिपिटेशन पैटर्न्स में बदलाव एग्रीकल्चरल यील्ड्स को प्रभावित कर सकते हैं, जिससे फूड शॉर्टेजेस और प्राइस स्पाइक्स हो सकते हैं। राइजिंग सी लेवल्स तटीय समुदायों और इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए खतरा है। एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स से होने वाले नुकसान से लेकर लाइवलीहुड्स और रिसोर्सेज के नुकसान तक क्लाइमेट चेंज की इकोनॉमिक कॉस्ट्स बहुत ज्यादा है। कार्रवाई करना हमारी पसंद मायने रखती है। क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए गवर्नमेंट्स, बिजनेसेस और इंडिविजुअल्स सभी को मिलकर प्रयास करने की जरूरत है। हम सभी अपने CarbonFootprint को कम करके क्लाइमेट चेंज को कम करने में भूमिका निभा सकते हैं। इसमें सोलर और विंड पावर जैसे क्लीनर एनर्जी सोर्सेज पर शिफ्ट होना, एनर्जी एफिशिएंसी में सुधार करना और फॉसिल फ्यूल्स पर हमारी निर्भरता कम करना शामिल है। वेस्ट कम करना, पानी बचाना और सस्टेनेबल एग्रीकल्चर को बढ़ावा देने जैसे सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को अपनाना बहुत जरूरी है। ऐसी पॉलिसीज का सपोर्ट करना जो क्लीन एनर्जी को बढ़ावा दें, क्लाइमेट रेजिलियंस में इन्वेस्ट करें और पोल्यूटर्स को अकाउंटेबल ठहराएं भी उतना ही महत्वपूर्ण है। आज हम जो चॉइसेस करते हैं वे हमारे प्लेनेट के फ्यूचर का फैसला करेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने दोस्तों और छात्रों के साथ शेयर करें। कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे जानकारीपूर्ण वीडियो देखने के लिए घंटी बटन दबाना न भूलें।